हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आप सभी का welcome है मेरे YouTube channel Priya's Dish Delight में। आप सभी के लिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई रेसिपी लेकर। आप इसको अपने ब्रेकफास्ट में या इवनिंग snacks में बना सकते हैं। अगर ये आपका कुछ खा, खाना खाने का मन नहीं है, हल्का फुल्का खाना चाहते हैं तो आप इसको बना के खा सकते हैं। ये बच्चों बड़ों सभी को बहुत पसंद आने वाला है। या अचानक मेहमान आए हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाएं, तो इसको आप झटपट बना सकते हैं। बहुत हेल्दी लगता है, टेस्टी लगता है। तो एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बहुत जल्दी बन जाता है, झटपट बनने वाला है, बस पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है। बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। अगर बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं तो आप इसमें सब्जी भी डाल सकते हैं और उन्हें पता भी नहीं चलेगा, इतना टेस्टी लगेगा, वो आसानी से खा लेंगे। आपको बार-बार बनाने के लिए कहेंगे बच्चे कि हाँ बार-बार यही बनाइए। बहुत ही डिलीशियस लगता है, बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है, टाइम नहीं लगता है, बहुत कम सामानों में बन जाता है। तो आप इसको ज़रूर बना के ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो आइए शुरू करते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है। बहुत ही जल्दी बनने वाला ये नाश्ता है, बहुत कम सामानों में बनकर तैयार होता है। ये देखिए मैं आपको काट के भी दिखा रही हूँ कितना डिलीशियस लग रहा है, कितना क्रिस्पी लग रहा है। ये देखिए साउंड से भी पता चल रहा है, बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो एक बार इसको ज़रूर बना के देखिएगा। इसको तो मैं काट के दिखा रही हूँ कितनी आसानी से कट गया, कितना फीलिंग अच्छी लग रही है अंदर से। देखिए कितना ही डिलीशियस लग रहा है देख के, सब्जी इतनी अच्छे से दिख रही है। तो एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही यम्मी लगता है। तो आइए शुरू करते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है, किन सामान से बनाया है, तो एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। इसके लिए ले लिया है मैंने तीन से चार बॉइल्ड आलू। इसको अच्छे से उबाल लिया है और आलू को ठंडा कर लिया है और मैंने उसको अच्छे से मैश कर लिया है। आप आलू ठंडा ही लीजिएगा ताकि अच्छे से बन जाए फिलिंग। ये देखिए आलू को मैंने निकाल लिया है। अब इसमें मैंने डाल दिया एक बारीक कटी हुई प्याज और तीन से चार हरी मिर्च। आप तीखा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर तीखा कम खाते हैं तो आप मिर्ची स्किप भी कर सकते हैं। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्ची ना डालें। और मैंने डाल दिया है एक गाजर, अच्छे से कद्दूकस करके डाल दिया है गाजर। आप इसमें मनपसंद अपनी कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। अब इसमें मैंने डाल दिया है half teaspoon red chilli powder, लाल मिर्च पाउडर, और डाल दिया है थोड़ा सा चटपटा सा फ्लेवर लाने के लिए हाफ टी स्पून डाल दिया है मैंने Chaat masala. नमक स्वादानुसार डाल दीजिए अपने हिसाब से। और उसके बाद मैंने डाल दिया है वन फोर्थ टी स्पून मैंने काली मिर्च पाउडर डाल दिया है और वन फोर्थ टी स्पून डाल दिया है मैंने अजवाइन। अजवाइन से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और वन फोर्थ टी स्पून मैंने डाल दिया है मिक्स हर्ब या ऑर्गेनो, आप कुछ भी डाल सकते हैं।
इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से चम्मच की मदद से या अपने हाथ से मिक्स कर लीजिए, अच्छे से एकदम अच्छे से जैसे आलू मैश करते हैं एकदम अच्छे से मैश कर लीजिए ताकि सभी चीज़ अच्छे से मिल जाए। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही कम सामान में बन जाता है। देखिए कितने अच्छे से मैश हो गया, कितना अच्छा लग रहा है कलरफुल। तो एक बार इसको आप इस तरीके से बना के देखिएगा। अगर आप इसमें और सब्ज़ी चाहें तो मिला सकते हैं, सब्ज़ी तो बहुत ही अच्छी लगती है। ये देखिए मैंने एक ब्रेड ले ली है, आप अपने हिसाब से ब्रेड ले लें, ब्राउन ब्रेड, मैंने वाइट ब्रेड ली है। अब इसमें आप चाहें तो चिली सॉस या चटनी, ग्रीन चटनी या मेयोनीज़ कुछ भी लगा सकते हैं। मैंने इसमें tomato ketchup लगाया है। ये देखिए मैंने tomato ketchup को अच्छे से ब्रेड पे फैला दिया है। आप चाहें तो ग्रीन चटनी और tomato ketchup दोनों एक साथ लगा सकते हैं। अब मैंने जो आलू का मिक्सचर बना के रखा था इसको अच्छे से ब्रेड पे थोड़ा सा मोटा सा फैला देंगे, थोड़ा सा ज़्यादा सा अच्छे से फैला देंगे, चारों किनारे अच्छे से फैलाएंगे ताकि बहुत अच्छा सा टेस्ट आए। कहीं भी छोड़ेंगे नहीं, एकदम अच्छे से पूरा फिल करेंगे, थोड़ा सा मोटा सा लेयर बनाएंगे कि जब हम सैंडविच बनाएं तो खाने में बहुत टेस्टी लगे, चारों तरफ इसकी फीलिंग रहेगी तो अच्छा लगेगा, चटपटा सा फ्लेवर आएगा। ये देखिए मैंने अच्छे से फैला दिया है सभी तरफ अच्छे से, ये किनारे भी अच्छे से फैला देंगे। थोड़ा सा मोटा ही आप डालिएगा फिलिंग तो अच्छा लगता है। अगर आप कम खाते हैं तो आप फिर कम भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर मैंने एक और ब्रेड का टुकड़ा ले लिया है, उसको अच्छे से डाल दिया है और इसके ऊपर भी मैं tomato ketchup लगा दे रही हूँ। आप चाहें तो ग्रीन चटनी या green chilli सॉस या रेड चिली सॉस या मायोनीज़ कुछ भी लगा सकते हैं, जो आपको ज़्यादा अच्छा लगता हो। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो tomato ketchup ही लगाइए। ये देखिए अच्छे से इसको मैंने फैला दिया है tomato ketchup को। अब इसके ऊपर से मैंने डाल दी है, लगा दिया है प्याज की स्लाइस, बारीक काट के प्याज की स्लाइस डाल दी है। और इसमें मैंने डाल दिया है टमाटर। टमाटर को भी मैंने अच्छे से बीज से काट लिया है और इसके बीज को निकाल दिया है। बीज को निकाल के लगाने से ना सैंडविच हमारी बहुत क्रिस्पी बनती है, मुलायम नहीं होती क्योंकि बीज में बहुत पानी होता है तो क्रिस्पी नहीं रहती है। तो आप कोशिश करिएगा बीज निकाल के बनाइए। आप चाहें तो यहाँ खीरा भी डाल सकते हैं इस जगह पे, इसके साथ खीरा भी लगा सकते हैं। और मैंने थोड़ा सा उसको नमक सा लाने के लिए Chaat masala डाल दिया ताकि चटपटा सा लगे। और इसको थोड़ा सा अलग सा बनाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया है Mozzarella cheese. बच्चों का तो बहुत फेवरेट होता है चीज़, तो आप भर भर के इसमें चीज़ डालिएगा। चीज़ डालने से ही बाइंडिंग अच्छी आ जाएगी, टमाटर और प्याज अच्छे से एकदम फिर सेट हो जाएंगे, उसमें हिलेंगे नहीं, अच्छे से मतलब इसमें चिपक जाएगा चीज़, तो बहुत अच्छा लगता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो बच्चों को तो चीज़ बहुत पसंद है। अगर आप बच्चों को सब्ज़ी खिलाना चाहते हैं तो इस बहाने बच्चे सब्ज़ी अच्छे से खाएंगे। मैंने देखिए चीज़ डाल दिया है और उसके ऊपर से एक और ब्रेड का टुकड़ा डाल दिया है। मैंने थोड़ी हैवी बेस की कढ़ाई ली है, थोड़ी गहरी गहरे बर्तन की लीजिएगा ताकि इसको ढक के अच्छे से पका सके, ताकि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो सके। अगर कम गहरी रहेगी तो ढकने में दिक्कत होगी।
ये देखिए मैंने कढ़ाई में इसको अच्छे से बनाया है और धीमी आंच पे ही पकाएंगे, बहुत तेज़ आंच नहीं करेंगे। आप चाहें तो Butter घी किसी में भी इसको सेक सकते हैं। थोड़ा सा घी या Butter ज़्यादा डालिएगा तब क्रिस्पी क्रिस्पी अच्छा लगता है, बहुत अच्छे से क्रिस्पी होता है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। मैंने दूसरे साइड भी इसको पलट दिया है। हमें दोनों साइड इसको एकदम गोल्डन कलर तक आने तक पकाना है। बहुत जल्दी पक जाता है, बस इसमें थोड़ा घी Butter अच्छे से लगाएंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनता है। ये देखिए हम इसको निकाल लेते हैं, कितना ही प्यारा सा कलर आया है, कितना गोल्डन सा कलर आया है। देखिए मैं इसको प्लेट में निकाल के दिखा रही हूँ, कितना क्रिस्पी लग रहा है, कितना डिलीशियस लग रहा है और बहुत ही प्यारा कलर आया है, एकदम गोल्डन सा। बहुत अच्छे से पक गया है हमारा सैंडविच। आप चाहें तो सैंडविच मेकर में भी इसको अच्छे से बना सकते हैं, लेकिन ये है कि उसमें एकदम अच्छे से दब जाएगा तो फिर चीज़ देखिए अच्छे से फैल जाएगी उसमें। तो इस तरह से बनाइए तो बहुत अच्छे से बनता है, उसी तरह सा टेस्ट आएगा, क्रिस्पी क्रिस्पी सा। ये देखिए मैं चारों तरफ से आपको दिखा रही हूँ चीज़ कितने अच्छे से मेल्ट हुई है, ये देखिए, और कितना ही डिलीशियस लग रहा है। अभी देखिए मैं इसकी साउंड भी आपको सुनाती हूँ, कितना ही क्रिस्पी था। ये देखिए कितना क्रिस्पी है, आपको आवाज़ से लग रहा होगा कितना ही क्रिस्पी है। तो एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। ये देखिए मैं इसको काट के भी दिखाती हूँ, अंदर की फीलिंग कितनी अच्छी लग रही है, कितना ही डिलीशियस लग रहा है देखने में। आपका मन कर रहा है ना कि एक बार इसको बना के ज़रूर खाएं, तो एक बार इसको बना के ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और आपको याद दिला दें, अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मैं आपके लिए इसी तरह अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर लाती रहूँगी। मैं आपके लिए कुकिंग किचन टिप्स भी लेकर लाती आती हूँ। तो अगर आपको मेरी वीडियो, मेरी मेहनत थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करिए ताकि मुझे आगे बढ़ने में हेल्प मिल सके। आपके प्यार और सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, किसी नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए। Thanks for watching my video. जय माता दी।